सो, आज सैटरडे दो results पब्लिश हुए मेन, छोटे मोटे रिजल्ट्स भी बहुत सारे पब्लिश हुए होंगे, बट दो मेन results हैं आपके ICICI BANK के results हैं, कोटक के results हैं। दोनों results को देख लेते हैं और मेरा क्या व्यू पॉइंट है वो भी मैं समझाने की कोशिश करूँगा। एंड एक चीज़ ध्यान रखिएगा, कोई भी स्टॉक वो अपना शेयर प्राइस पे रिएक्ट कैसे करेगा। जैसे मतलब टीसीएस वगैरह के IT companies के results है, तो IT company बहुत डाउन थी, मार्केट ऑल टाइम हाई पे था, IT company तीस परसेंट डाउन थी, तो उन्होंने बाउंस किया। उसके बाद अभी वापस वो टूट रहे हैं, वो, वो बात अलग है, लेकिन उन्होंने बाउंस किया था, फिर वहाँ से वो करेक्ट हो रहा है। अच्छा, उसमें भी कैसा था, टीसीएस का डाउन था, उसके बाद वो अप गया, इन्फी का ऊपर चढ़ गया था इसलिए वहाँ से टूट गया। सेम चीज़ अगर आप बैंकिंग का भी आप देखोगे तो जैसे बैंकिंग के रिजल्ट जो अभी दोनों आए हैं, तो कोटक और ICICI BANK दोनों बहुत लास्ट पूरे वीक में उन्होंने रैली किया। इनफैक्ट Banknifty भी जो ऊपर गया है उसमें मेजर कंट्रीब्यूशन इन दोनों स्टॉक्स का ही था, राइट। ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड जो हम लोग टच किए उसमें भी इन दोनों का कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा था। तो ये दोनों एक फैक्टर है। चूंकि स्टॉक प्राइस रन कर चुके हैं, मतलब मार्केट रिजल्ट बहुत अच्छे फैक्टर करके चल रहा था, ठीक है। तो ये समझ के रखिएगा कि मार्केट्स अच्छे रिजल्ट्स फैक्टर करके ऑलरेडी चल रहा है। अब results कैसे आए हैं वो एक बार देख लेते हैं। चलिए पहले ICICI का रिजल्ट देखते हैं, उसी के लिए एक्चुअली वेट मैं कर रहा था कि उसका रिजल्ट आए तो पहले वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि कोटक का तो सुबह ही आ चुका था, दोपहर में, मतलब सुबह तो नहीं बोलेंगे, दोपहर में आ गया था। तो ICICI के results अब देखिए, ये कंसोलिडेटेड results हम क्यों देख रहे हैं, क्योंकि Nifty में जो पीई का वैल्यूएशन है वो पहले स्टैंडर्ड में हुआ करता था एक ज़माने में, अभी वो कंसोलिडेटेड में चेंज हो चुका है। तो हम लोग एनालिसिस कंसोलिडेटेड का ही करेंगे, ठीक है। ये हो गया। Three month ended, quarter on quarter and year on year दोनों हम लोग देख लेंगे। हाउएवर मैं जैसे हमेशा बताते आया हूँ कि कोई भी बिजनेस का उसका आपको ट्रेंड देखना पड़ता है कि वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर वाला है या फिर ईयर ऑन ईयर वाला है। तो जैसे बैंक्स का जो देखा जाता है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखा जाता है। रीजन बीइंग कि मान लीजिए बैंक ने एक लोन दिया तो वो लोन चलेगा लंबा ड्यूरेशन के लिए, तीन साल, चार साल, पाँच साल, दस साल चलेगा, राइट। तो हर क्वार्टर वो कितना ग्रो कर रहा है तो उस हिसाब से देखा जाता है। तो अब क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर हम देखेंगे तो results total income previous quarter से कम होके आया है। ईयर ऑन ईयर में यस नंबर्स आपको अच्छे दिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि पिछले साल बेस कम था, उसके ऊपर बेस अभी, क्योंकि कोरोना के इफेक्ट से मार्केट निकल रहा था उस समय, अभी कोरोना के इफेक्ट से लास्ट ईयर ऑलमोस्ट बहुत हद तक निकला, इस बार पूरा निकल चुका है, अभी बिजनेस एक्टिविटी वगैरह है। तो लास्ट क्वार्टर से इस क्वार्टर में अगर देखेंगे तो थोड़ा सा कम हुआ है टोटल इनकम। इसका मेजर शेयर है अदर इनकम में जो कमी आई है पाँच हज़ार करोड़ की ऑलमोस्ट, वो बेसिकली कुछ हो सकता है रीजन जिसके कारण इनका अदर इनकम कम होके आया है, बट अदर इनकम के कारण ही मेन इनका टोटल इनकम कम दिख रहा है। तो एक्चुअल जो कोर ऑपरेशंस है, इंटरेस्ट इनकम हो गया, इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट्स हो गया, ये सब इनका बढ़ के आया है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा।
तो ओवरऑल टोटल इनकम भले कम हुआ है, लेकिन मेजर जो कोर बिजनेस है वो इनका अभी भी अच्छा कर रहा है। इंस्टेड एक्सपेंडिचर में देखेंगे तो एक्सपेंडिचर भी उसी प्रपोर्शन में थोड़ा सा कम हुआ है। तो इनका जो प्रॉफिटेबिलिटी है, जिसको ऑपरेटिंग प्रॉफिट हम बोलते हैं, जो किसी बैंक का सबसे इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स होता है, वो लास्ट क्वार्टर के ऑलमोस्ट सिमिलर लेवल्स पे है, तीन चार परसेंट बढ़ के आया है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट का अगर हम देखेंगे तो मार्जिन भी इन्होंने मेंटेन रखे हैं, मार्जिन मेंटेन रखे हैं एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट का नंबर भी लास्ट क्वार्टर से थोड़ा सा बढ़ के आया है। एंड ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो बहुत बढ़ के आया है, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपका थोड़ा सा बढ़ के आया है। ओवरऑल स्टॉक जितना रैली कर चुका है, इनफैक्ट इस तरह का रिजल्ट मोस्टली फैक्टर्ड है, क्योंकि अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट में मार्जिन स्टेबल रखते हो और आपने दो तीन परसेंट का ही क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ दिया है अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट में, तो समवॉट मार्केट इसको फैक्टर करके चल रहा है। मेन इशू आता है प्रोविजनिंग इन्होंने कम करी है पिछले क्वार्टर से, तो वो थोड़ा सा रहेगा, लेकिन यूजुअली पिछला क्वार्टर मार्च था तो मार्च में प्रोविजनिंग नेचुरली थोड़ी सी ज़्यादा होती है। आ, बाकी सब ठीक दिख रहे हैं यहाँ पे। और net profit for the period इनका almost eight to nine percent grow करके आया है quarter on quarter. Year on year तो बड़ा नंबर है, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपका ऑलमोस्ट टेन पॉइंट मतलब ऑलमोस्ट वही एट नाइन परसेंट ग्रो किया है, तो ठीक है, अच्छा है। ईपीएस लेवल पे भी ग्रोथ है, तो हर जगह ग्रोथ तो दिख रही है। और अगर हम इनके एनपीए में आएंगे तो सिर्फ कोर बैंकिंग वाला स्टैंड लोन देखना पड़ेगा। तो कोर बैंकिंग का स्टैंड लोन में अगर हम जाएंगे तो NPA, net NPA previous year, previous time जितना ही है। ग्रॉस एनपीए कम हुआ है। ग्रॉस एनपीए कम होने का कारण ये है कि आपका बुक साइज बड़ा हो जाता है तो ग्रॉस कम हो जाता है। नेट एनपीए का इफेक्ट ऑलमोस्ट आपका सिमिलर लेवल पे है, तो एनपीए में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है। और return on asset similar levels पे है, रिटर्न ऑन एसेट में कोई इंक्रीमेंट नहीं हुआ है। Net worth and overall total आपका वैल्यूएशन वगैरह सब बढ़ के आया है, तो ठीक है, एक तरह से हमें कोई दिक्कत की बात वहाँ नहीं दिखाई दे रही है। हम्म, तो ओवरऑल ठीक डिसेंट रिजल्ट कहेंगे, बट ध्यान रखिएगा स्टॉक प्राइसेस रैली कर चुके हैं, तो मार्केट बहुत हद तक चीज़ों को फैक्टर करके रखा है, थाउजेंड टच कर चुका है ये। अब इस पे लेवल्स हमें क्या ध्यान रखना है कि ये ओपन 990 के नीचे होता है या थाउजेंड थ्री के ऊपर होता है। थाउजेंड थ्री के ऊपर हुआ तो एक पॉजिटिव बायस थाउजेंड टेन तक इसको टान सकता है, एंड रिवर्सल में फिर थाउजेंड थ्री क्रूशल रहेगा, उसके नीचे टूटता है तो फिर वीक हो सकता है। एंड नाइन नाइन्टी के नीचे अगर टूटता है तो मार्केट समझ लीजिएगा कि results को रिवॉर्ड नहीं कर रहा है और मान रहा है कि हमने ज़्यादा बेटर एक्सपेक्टेशन किया था, क्योंकि मार्केट का क्या एक्सपेक्टेशन है वो मार्केट ही जानता है, तो ये ध्यान रखिएगा। अब आते हैं आपके KOTAK BANK के results में। तो KOTAK BANK का अगर हम कंसोलिडेटेड रिजल्ट देखेंगे तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, कंपेयर टू अदर कंपनीज इनके जो कोर ऑपरेशंस है ना, जिसमें इंश्योरेंस वगैरह इनका बहुत ज़्यादा पोर्शन है। तो एक चीज़ यहाँ ध्यान रखिएगा कि अगर इनका हम टोटल इनकम देखेंगे तो टोटल इनकम लास्ट क्वार्टर जितना ही है, जिसमें 2000 करोड़ का एक पॉजिटिव वैल्यू है profit on sale of investment including revaluation, bracket में इंश्योरेंस बिजनेस लिखा हुआ है। तो इंश्योरेंस बिजनेस का यूजुअली ईयर एंड पे ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल फिगर हो जाता है, ये ध्यान रखिएगा। ईयर के एंड में अगर देखेंगे इंश्योरेंस बिजनेस में तो किसी एक क्वार्टर आपका ज़्यादा वो आ रहा होगा, प्रीमियम आ रहा होगा, किसी में प्रीमियम आउटफ्लो ज़्यादा हो रहा होगा, ये सब चलते रहता है। बट ईयर एंड पे वो ऑलमोस्ट एक नेग्लिजिबल फिगर, छोटा सा वैल्यू आ जाता है। तो इस बार ये नंबर अगर पॉजिटिव है तो अगर अगले अगले बार नंबर नेगेटिव भी हो सकता है, ये क्रूशियल चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके कारण क्या है, ये 2000 जो पॉजिटिव नंबर है इसके कारण टोटल इनकम इनका बढ़ा हुआ दिखाई दे रहा है। लास्ट ईयर से तो बहुत ज़्यादा बढ़ के है, लेकिन अगर हम देखेंगे तो प्रीवियस क्वार्टर से ऑलमोस्ट प्रीवियस क्वार्टर्स के लाइन पे ही है। एक्सपेंसेस इन्होंने प्रॉपर मैनेज करने की कोशिश करी है, लेकिन अभी जैसे इंटरेस्ट में एफडी वगैरह का रेट और ये सब थोड़ा बढ़ा हुआ है ना, तो उसके कारण क्या है इनका एक्सपेंसेस थोड़ा ज़्यादा है। तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस इनका अगर हम देखेंगे तो भी मैनेज वहाँ पे किया इन्होंने, इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर कम रखा है, तो नेट नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट इनका लास्ट क्वार्टर जितना ही इन्होंने मेंटेन रखा है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा मेंटेन नहीं, उल्टा दो परसेंट गिरा ही है ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ये ध्यान रखिएगा। डिस्पाइट बीइंग द फैक्ट कि ऊपर में सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट का एक बड़ा वैल्यू है, प्लस इनका इंश्योरेंस बिजनेस में एक 50% स्टेक जूरिच इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन शायद एक्वायर करने वाला है, तो वो कर लिया है उन्होंने, जिसका यहाँ रिफ्लेक्शन आ रहा है, या फिर वो करने वाले हैं उसका रिफ्लेक्शन ये लोग वैल्यूएशन में अप्रिसिएशन को अभी से फैक्टर करके चल रहे हैं, वो डिटेल में जब इनका डिस्क्लोजर आएगा तब पता चलेगा, अभी नहीं पता चल रहा है। तो अगर प्लेन वनीला मान लेते हैं कि नॉर्मल कोर्स ऑफ ऑपरेशंस भी है, तो नॉर्मल कोर्स ऑफ ऑपरेशंस के बाद भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनका नंबर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं आया है। एंड ये स्टॉक 1800 से रैली करके 1950-60 के पास बैठा हुआ है। तो अब इसका नेक्स्ट हर्डल जो है वो 2000 है। अगर 2000 के ऊपर नहीं निकला तो फिर इसमें अपसाइड का कोई है नहीं, ठीक है। नीचे में 1960 का लेवल ध्यान रखिएगा, 1960 टूटने में थोड़ा वीकनेस आ सकता है, मतलब मार्केट इसको नेगेटिव फैक्टर करके चल सकता है। और अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट इनका लास्ट क्वार्टर से ऑलमोस्ट सेवन टू एट परसेंट डाउन हो गया है। अब क्वार्टर ऑन क्वार्टर जिसको अच्छा दिखाना होगा वो दिखा सकता है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में पच्चीस तीस परसेंट बढ़ के आया है। बट जैसा मैंने समझाया आपको, बैंकिंग बिजनेस उस तरह से नहीं होता है, क्योंकि आपने एक एम्प्लॉय हायर कर लिया, ठीक है, उस एम्प्लॉय से आपने एक सेल करवाया, वो सेल चलता है पाँच साल तक, उसका एक इफेक्ट का, राइट। फिर अगले क्वार्टर में कुछ और काम होगा, अगले क्वार्टर में कुछ और सेलिंग होगी, तो उस हिसाब से वो चलता है मार्केट। तो इनके रिजल्ट्स में देखेंगे तो जैसे आपके आईसीआईसीआई में प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ा सा बढ़ के आया, नेग्लिजिबल बढ़ा, लेकिन बढ़ा तो यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी डिप हुई है प्रीवियस क्वार्टर से, तो वो थोड़ा ध्यान रखिएगा। और स्टॉक किस तरह से मूवमेंट देता है उसके बाद बहुत कुछ मैटर करता है। तो 2000 एक इसका हर्डल जोन है, अगर इसको मान लीजिए रिजल्ट मार्केट पॉजिटिव लेता है तो वो ओपन ही अगर 2000 के पास हुआ ना तो ज़्यादा अपसाइड का कुछ इसको बचेगा नहीं फिर। एंड 1960 नीचे में लेवल क्रूशियल है, अगर मार्केट को लगता है कि रिजल्ट अच्छे नहीं है, 1960 के नीचे तोड़ेगा एंड ये तोड़ेगा तो फिर bank nifty में भी थोड़ा सा डिप आ सकता है, बिकॉज इसका 10% वेटेज है। हाउएवर आईसीआईसीआई में प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ी सी बेटर आई है, कंपेरेटिवली, तो वो उसका एक प्लस पॉइंट है। एंड उसका स्टॉक अच्छा खासा मूवमेंट दे चुका है। अगर थाउजेंड थ्री के ऊपर निकलता है तो थाउजेंड टेन, थाउजेंड फिफ्टीन तक मूव कर सकता है, बट अगर थाउजेंड थ्री से घूम रहा है तो फिर वो रिवर्सल एक बार के लिए देखा जा सकता है। एंड नाइन नाइन्टी के नीचे अगर टूटता है तो मार्केट उसको शायद अच्छा रिवॉर्ड नहीं मान रहा है। इसका अगर हम एडिक्वेसी रेशियो देखेंगे तो ऑलमोस्ट सारे बैंक्स में ना कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो थोड़ा सा गिर के आया है, पता नहीं क्यों गिर के आया है, बट सारे बैंक्स में आया है। और एनपीए, ग्रॉस एनपीए इनका थोड़ा सा कम हुआ है, बट नेट एनपीए इनका थोड़ा सा बढ़ के आया है। मार्केट इसको ये भी फैक्टर कर रहा होगा कि आपकी प्रॉफिटेबिलिटी गिरी है, नेट एनपीए भी गिरा है, और जबकि प्रोविजनिंग आपने कोई बहुत ज़्यादा, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कोई प्रोविजनिंग आपने करके रखी है, क्योंकि आप देखेंगे हाँ प्रोविजनिंग 300 करोड़ के आसपास हुई है तो थोड़ी बहुत है, मतलब तो प्रोविजनिंग तो है, ठीक है। तो इसी प्रोविजनिंग के कारण हो सकता है थोड़ा सा एनपीए बढ़ के आया है, तो ठीक है, मतलब मार्केट उसको रिवॉर्ड करने की कोशिश करेगा कि हाँ, मतलब रिवॉर्ड नहीं इन द सेंस एनालाइज करने की कोशिश करेगा कि आपकी नेट प्रॉफिट कम हो रही है, एनपीए थोड़ा सा बढ़ के आ रहा है, तो थोड़ा सा मार्केट उसको ले सकता है। लेकिन अगेन जैसा मैं बता रहा हूँ, रैली कर चुका है, 2000 के पास एक हर्डल जोन है, 2000 के ऊपर रहता है तभी कुछ उसमें बड़ा अपस्विंग है। 2000 से टर्न किया तो रिवर्सल, एंड नहीं तो 1960 के नीचे टूटा तो फिर उसके बाद मार्केट इसको अच्छा रिवॉर्ड नहीं कर रहा है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।